यूपी के बांदा से दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है जहां एक मा ने अपनी 14 वर्षिय बेटी की गला घूट कर हत्या कर दी ये पूरा मामला गिरवा थाना छेत्र के खुरहंड गाउं का है मिली जानकारी के मताबिक बेटी के प्रेंप्रसंग को लेकर मा बेटी में आए दिन जगड़ा होता था जिसकी वज़र से मा ने बेटी की हत्या कर दी जब चार दिनों तक लड़की के बारे में कुछ पता नहीं चला तो लड़की के चचेरे भाई ने लड़की की हत्या की आशंका जताते हुए लड़की के मा के खिलाफ थाने में तहरी होती मौके पर पहुंची पुलिस ने जब महिला से पूछ ताच की तो महिला ने हत्या की बात सुईकार करते हुए बताया कि लड़की की हत्या कर उसने शेफ को घर के हाते में दफना दिया मृतका का पिता नोईडा में रहकर काम करता है फिलाल पुलिस ने महिला के खिलाफ हत्या का मामला दर्च कर शेफ को पोस्ट मॉटम के लिए फेज दिया है पता चला हमने घटना स्थल का जो है दोराभी किया है और हमारे अलावा पुलिस अदिश्यक महुदे और शित्रादिकारी सभी लोग मौके पर गये थी और जो वहां देखने में आया वो एक जो लड़की है खिल्पी उसका शव वहां पर किसी ने अंदर जो है दपन कर दिया था और उसका थोड़ा सा भाग दिखाई दे रहा था इस प्रकरण में हमारी जो पॉरिंसिक टीम है और जो विवेचक हैं ठाना देख्ष हैं मुकामी पुलिस इसकी जाच कर रही है और गेटना को जो है दर्ज करके जो भी कारवाई होगी लोग विधिकरूप से रहेंगे उसके बाद जो प्रगति होगी हम आपको होगे